Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे नीट 23 एग्जाम के लिए कौन सी ड्रेस पहन के जानी है, कौन सी ड्रेस अलाउ है और कौन-कौन से items लेकर जाने हैं, कौन-कौन से आइटम नहीं ले जा सकते, इसके बारे में हम विस्तृत में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले ये देख लेते हैं कि एनटीए जो एग्जाम कंडक्ट करवाएगा नीट का सेवंथ मई 23 को क्या पहनकर जाना है। तो मैं आपको बता दूँ कि एनटीए ने Dress code के रिगार्डिंग सिर्फ इतना क्लियर किया हुआ है कि कैंडिडेट्स को लाइट क्लोथ्स नहीं पहन के जाने हैं, यानी कि लाइट क्लोथ्स अलाउ नहीं है और long sleeve, long sleeves shirt या फिर टी शर्ट अलाउ नहीं है। तो एनटीए ने सिर्फ इतना ही कहा है, इसके अलावा और ये कोई स्पेसिफिक ड्रेस उन्होंने स्पेसिफाई नहीं किया है कि ये पहनकर जाना है, आप ये नहीं पहन सकते, ऐसा कुछ भी क्लियर नहीं है। इतना ही है कि आप लाइट क्लॉथ नहीं पहन सकते और इसके बाद में लॉन्ग स्लीव्स की शर्ट या टी शर्ट नहीं पहन सकते, ये परमिटेड नहीं है इसमें। इसके अलावा तो आप इसमें जो पहन के जा सकते हैं वो है हाफ स्लीव शर्ट या टी शर्ट पहन सकते हैं, जीन्स पहन सकते हैं, ट्राउजर पहन सकते हैं, तो ये आप पहन के जा सकते हैं, ये अलाउ है। लेकिन फिर भी अगर कोई सेंटर वाले ऑब्जेक्शन करते हैं ड्रेस का, तो इसमें आप जो जैसे कि काफी सारे पॉकेट्स होते हैं, इस प्रकार की ड्रेस पहन के जाने से बचें। आप सिंपल सी ड्रेस पहन के जाएँ। लाइट क्लोथ का मतलब है यहाँ आप हाफ पैंट वगैरह इस प्रकार की जो ड्रेसें हैं, ऐसी ड्रेस पहन के जाने से बचें ताकि आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना हो इसमें। इसके बाद अगर कोई भी कैंडिडेट पारंपरिक ड्रेस पहन के जाना चाहता है तो वो एग्जाम से टू आवर्स पहले उसको एग्जाम सेंटर पर रिपोर्ट करनी पड़ेगी, यानी कि वो साढ़े बारह, दोपहर साढ़े बारह बजे तक एटलीस्ट वहाँ रिपोर्ट कर दे ताकि उसकी चेकिंग हो सके। पारंपरिक ड्रेस का मतलब है जो सिक्स कैंडिडेट है वो कृपाण, इसके अलावा पगड़ी और कंघा वगैरह ले जाना चाहते हैं तो वो ले जा सकते हैं, कृपाण पहन के जा सकते हैं, पगड़ी पहन के जा सकते हैं, लेकिन उनको एग्जाम में टू आवर्स पहले रिपोर्ट करना होगा, एटलीस्ट साढ़े बारह बजे तक वो रिपोर्ट कर दे। इसके अलावा जो आ, मुस्लिम फीमेल कैंडिडेट हैं बुर्का पहन के जाना चाहते हैं तो वो भी पहन के जा सकते हैं। ये दिल्ली हाई कोर्ट के ऑर्डर के अकॉर्डिंग है तो वो पहन के जा सकते हैं। जब आपने फॉर्म फिल किया था उस समय आपने यस किया होगा कि आप पारंपरिक ड्रेस या धार्मिक ड्रेस पहन के जाना चाहते हैं, तो वो कैंडिडेट पहन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर कोई किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं है।
तो ये तो थी क्लोथ के बारे में बात कि क्या पहन के जाना है, क्या नहीं पहन के जाना है। बाकी कॉमन जो ड्रेस होती है बॉयज के लिए, गर्ल्स के लिए, वो टी शर्ट और जीन्स तकरीबन बच्चे पहन के जाते हैं, तो वो पहन के जा सकते हैं, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है उसमें। इसके अलावा स्लीपर्स और सैंडल्स लो हील की होनी चाहिए, वो पहन के जा सकते हैं। स्लीपर्स पहन के जा सकते हैं, सैंडल्स पहन के जा सकते हैं, लेकिन इसमें शूज नहीं पहन के जा सकते आप। शूज बिल्कुल भी परमिटेड नहीं है, शूज बिल्कुल भी अलाउ नहीं है, शूज बिल्कुल नहीं पहन के जाना है। आप स्लीपर्स सैंडल्स पहन के जा सकते हैं, लेकिन ये लो हील्स की होनी चाहिए, जो हाई हील्स की होती हैं वो नहीं पहन के जा सकते इसमें। इसके बाद में एडमिट कार्ड के अंदर जो इंस्ट्रक्शंस आएंगे वो इंस्ट्रक्शंस आपको फॉलो करने होंगे। तो ये है इसमें आपको क्या पहन के जाना है, क्या नहीं पहन के जाना है इसमें। अभी आपको ये जो items हैं इनमें कोई भी items लेके नहीं जाना है। एग्जाम हॉल में सिर्फ आपको एडमिट कार्ड लेके जानी है, फोटो लेके जानी है और आईडी प्रूफ लेके जाना है। ये तीन ही आइटम लेकर के जाना है। वाटर बोतल आप ले जा सकते हैं, लेकिन वहां भी वाटर आपके लिए अवेलेबल होगा, तो वाटर बोतल की इतनी आवश्यकता नहीं है, फिर भी आप ले जाना चाहें तो ले जा सकते हैं। इसके बाद में अगर हम देखें कि कौन-कौन सा आइटम हम एग्जाम हॉल में नहीं ले जा सकते, तो इसमें ज्योमेट्री बॉक्स है, पेंसिल बॉक्स है, प्लास्टिक पोचेज है, कैलकुलेटर है, पेन है, स्केल है, राइटिंग पैड है, पेन ड्राइव है, eraser, calculator, log table, electronic pen और स्कैनर आप नहीं ले जा सकते इसमें। इसके बाद में जो कम्युनिकेशन डिवाइस है, जैसे मोबाइल फोन हो गया, ब्लूटूथ, ईयरफोन, माइक्रोफोन, पेजर और हैंडबैंड नहीं ले जा सकते। इसके अलावा जो बाकी वैलेट है, गॉगल्स है, हैंडबैग है, बेल्ट है, कैप है, ये भी पहन के नहीं जा सकते आप। जो नजर के जो चश्मे स्टूडेंट के लिए वो तो पहन के जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। वॉच वगैरह, कैमरा वगैरह, ब्रेसलेट वगैरह ये नहीं पहन के जा सकते। ऑर्नामेंट और मेटेलिक आइटम है वो गर्ल्स कैंडिडेट भी नहीं पहन के जा सकती उसमें। तो ये आप ध्यान रखना है, इसमें कोई भी ऑर्नामेंट्स और मेटेलिक आइटम लेकर भी नहीं जाना है, पहन कर भी नहीं जाना है इसमें। इसके अलावा कोई भी फूड के लिए या फिर वाटर बोतल है, ये अलाउ नहीं है इसमें। वाटर बोतल हालांकि अलाउ है, छोटी वाटर बोतल आप ले जा सकते हैं, फिर भी ये एडमिट कार्ड में इंस्ट्रक्शंस आएंगे, अगर उसमें अलाउ है तो ले जा सकते हैं, नहीं तो वाटर आपके लिए वहां अवेलेबल रहेगा। इसके अलावा आप माइक्रोचिप, कैमरा, ब्लूटूथ डिवाइस वगैरह ये नहीं ले जा सकते। तो ये कंडीशन है कि आप कौन कौन से आइटम इसमें नहीं ले जा सकते। ले जाने वाले जो आइटम है आपके पास में एडमिट कार्ड है, फोटो है और फोटो आईडी कार्ड, ये तीन ही आइटम आपको ले जाना है। पेन वहां अवेलेबल होगा। इसमें फिर नीचे ये भी दिया गया है कि अगर आप पारंपरिक ड्रेस वगैरह पहन के जाना है तो आप दो आवर्स पहले आप एग्जाम सेंटर पर एटलीस्ट वहां पहुंच जाएं, तो वहां पर आप चेकिंग होने के बाद आप ये पहन के जा सकते हैं।
तो ये जानकारी थी कि आपने क्या पहन के जाना है, क्या नहीं पहन के जाना है। जिन कैंडिडेट ने पिछली बार एग्जाम दिया है या उससे पिछली बार एग्जाम दिया है, जो ड्रॉपर्स हैं उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, उनको सब पता है कि क्या पहन के जाना है। लेकिन जो न्यू फ्रेशर स्टूडेंट है, इस बार एग्जाम दे रहे हैं, उनके लिए ये वीडियो है कि आपने क्या पहन के जाना है और क्या नहीं पहनना है। ये जानकारी थी इसके बारे में। जैसे ही एडमिट कार्ड रिलीज होंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे और समय-समय पर इस प्रकार के हम वीडियोज लेके आते रहते हैं। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।